हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का BE THE MASTER में। मैं हूं जय और आज हम एक और बोर्ड लेंगे, ठीक है, जो कि हमारे रिटर्न बोर्ड सीरीज़ का है, ठीक है। इसमें इस मंथ में हमने जितने भी बोर्ड रिपेयर किए उसमें से टोटल चार बोर्ड हमारे पास रिटर्न आया है रिपेयरिंग के लिए। उसमें से एक में तो चिपसेट फॉल्टी था, वो नॉन रिपेयरेबल था, इसलिए हमने उसको रिटर्न कर दिया। एक में यहाँ पे जो लेना इसकी के बाजू में जो ट्रांजिस्टर होता है वो फॉल्टी हो गया था, उसका वीडियो ऑलरेडी मैंने यूट्यूब पे पोस्ट किया है, आप देख सकते हैं। तीसरा हैवी बोर्ड था जिसके अंदर बायोस का प्रॉब्लम था, और ये लास्ट वाला बोर्ड है इस मंथ का। तो इस महीने हमार हमने टोटल 174 बोर्ड रिपेयर करके दिए हैं, उसमें से सिर्फ चार बोर्ड रिटर्न आया है रिटर्न रिपेयरिंग के लिए, और अभी भी तो मंथ बाकी है, ठीक है। तो सोचो आज जितने भी रिटर्न आया है उनका एक वीडियो बना दें। तो पहला वाला वीडियो नहीं डाला है, लेकिन उसके बाद के दोनों बोर्ड का वीडियो मैंने ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसमें भी सेम प्रॉब्लम है, ये डेड हो चुका है, ठीक है। आ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये लाइट इंडिकेशन हो रहा है, तो कुछ लोगों को लगेगा कि ये कहाँ डेड है, ये तो ऑन है। तो जी नहीं, ये S P D V D D बन रहा है रैम के ऊपर, इस वजह से ये हमें लाइट इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। इसको यहाँ से हटा लेता हूँ ताकि आप देख सकें, और इसको भी थोड़ा हटा लेते हैं, ठीक है, ताकि आप देख सकें। ओके चलो, तो यहाँ पे इसका पावर बटन है, इसको हम ऑन करने की कोशिश करते हैं, तो ये ऑन नहीं हो पा रहा है। ये जो पीसीए वाला पोस्ट डिबग कार्ड है, अगर इसमें लाइटिंग वगैरह हो तो आप समझ सकते हो कि हमारा बोर्ड ऑन हो चुका है। मैं आपको डायरेक्टली फोर्सफुली बोर्ड को ऑन करके दिखाता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये मैंने बोर्ड को फोर्सफुली ऑन किया, ठीक है। तो फोर्सफुली ऑन हो रहा है, लेकिन यहाँ पे फ्रंट कनेक्टर से ये ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हो सकता है कि इसके अंदर बायोस का इशू हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका बायोस राइट करेंगे और चेक करेंगे। लेकिन एक और चीज़ मुझे देखने को मिली है जो कि हमने पहली बार रिपेयरिंग करके दिया तब देखने को नहीं मिली थी। आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा वाटर डैमेज हुआ है, ठीक है। जब हमने फर्स्ट टाइम रिपेयर किया तब यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं था, तो हो सकता है कि यहाँ पे वाटर डैमेज की वजह से ये बोर्ड बंद हो गया हो। तो हमें उस चीज़ को क्लीन भी करना होगा और साथ ही में हम बायोस भी राइट करेंगे और चेक करेंगे कि क्या ये सिर्फ दो चीज़ें करने से हमारा प्रॉब्लम सोल्व होता है, नहीं होता है तो फिर से हमें स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ को चेक करना होगा।
ओके फ्रेंड्स, हमने फोर एम बी का इसका बायोस राइट कर दिया है, ठीक है। तो अब हम बोर्ड में लगा के चेक करेंगे कि क्या इससे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है। ओके फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बायोस लगा दिया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और मैंने यहाँ पे थोड़ा बहुत क्लीन भी कर दिया है, प्रॉपर क्लीन नहीं किया है। पहले एक बार टेस्ट करेंगे, उसके बाद ही हम वहाँ पे प्रॉपर क्लीनिंग करेंगे, ठीक है। और अभी ये बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, तो इसको फटाफट कूल डाउन कर देते हैं और फिर हम चेक करेंगे। चलिए इसको ऑन करके चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ओके, ये ऑन भी हो गया है अपने आप। तो आपको पता ही होगा कि जब बायोस राइट करते हैं और नहीं, ये बोर्ड रिस्टार्ट नहीं हुआ और सीधा ही डिस्प्ले आ गया, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो बायोस राइट करने से इस बोर्ड में भी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो इस मंथ के टोटल तीन जो रिप्लेसमेंट वाले बोर्ड थे, वो सॉरी चार रिप्लेसमेंट वाले बोर्ड थे, उसमें से तीन बोर्ड प्रॉपरली ओके हो गए हैं। इसको भी हम टेस्ट करेंगे और फिर वेंडर को रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। And thanks for watching.